नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं nrsc ISRO के skill test के बारे में, जो कि रिसेंटली हैदराबाद में हुआ था। हम जानेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के छात्रों से क्या-क्या पूछा गया था और क्या-क्या उन्हें दिया गया था skill test में बनाने को, कौन-कौन से सर्किट आए थे, तो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप भी ISRO, DRDO या फिर BARC जैसे किसी भी टेक्नीशियन एग्जाम के skill test की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को ध्यान से आगे देखते रहिएगा। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। अब रिसेंटली दोस्तों कुछ छात्रों से मेरा संपर्क हुआ था जिन्होंने nrsc ISRO का skill test दिया हुआ था और वो इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक ट्रेड के स्टूडेंट थे। तो उन सभी छात्रों के फीडबैक के आधार पे, मतलब कि मैंने उनसे पूछा था कि आप सभी के skill test में आप सबसे क्या-क्या पूछा गया था, कौन-कौन से सर्किट आपसे पूछे गए थे, तो उन सभी स्टूडेंट ने जैसा मुझे बताया उसी आधार पे मैंने जो है ये पेपर बनाया हुआ है। और यहाँ पे दोस्तों अलग-अलग छात्रों से अलग-अलग तरीके के क्वेश्चन पूछे गए थे, तो सभी लोगों के फीडबैक के आधार पे जो है मैं आपको एक ही पेपर में मिक्स करके सारे क्वेश्चन बता रहा हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे। ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर मैंने खुद बनाया है एक डेमो के रूप में, ये ISRO वालों ने मुझे नहीं दिया है और आपको मिलता भी नहीं है इस तरीके से पेपर, क्योंकि आपकी आंसर की के साथ आपका जो पेपर वहाँ पे दिया जाता है वो भी आपसे सबमिट करा लिया जाता है, क्योंकि बाद में उनको भी पता रहे कि हर एक स्टूडेंट से, मतलब कि कौन से स्टूडेंट से क्या क्वेश्चन पूछे गए थे, तो इसलिए आपको पेपर वहाँ पे नहीं मिलता है, वो आपसे सबमिट करा लेते हैं लास्ट में। तो इस तरीके से दोस्तों हंड्रेड मार्क्स का आपका skill test होता है। अब यहाँ पे कौन से क्वेश्चन कितने नंबर के पूछे गए थे ये तो मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि ये छात्रों को मालूम नहीं था, इतना भूल गए थे सब लोग, तो इसलिए आप जो है क्वेश्चन पर फोकस कीजिएगा कि कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। पहले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट को एक सर्किट बनाने को आया था जो कि उन्हें ब्रेडबोर्ड पे कंस्ट्रक्ट करना था। अब देखिए सभी छात्रों को अलग-अलग सर्किट दिया गया था कंस्ट्रक्ट करने को और उन्हें सर्किट डायग्राम भी दिया गया था, छात्र लोग बता रहे थे। तो अब अलग-अलग छात्रों को किसी को आई स्टेबल मल्टीवाइब्रेटर दिया है बनाने को, किसी को मोनोस्टेबल दिया गया था, किसी को बाई स्टेबल दिया गया था, किसी को ऑपरेशन एम्पलीफायर के सर्किट डायग्राम दिए गए थे बनाने को, किसी को एम्पलीफायर वगैरह के दिए गए थे, किसी को ऑसिलेटर वगैरह के सर्किट दिए गए थे। तो जिस तरीके से सर्किट डायग्राम था उसके आधार पे उन्हें जो है वो सर्किट ब्रेडबोर्ड पे कंस्ट्रक्ट करना था। तो एक क्वेश्चन दोस्तों कुछ इस तरीके से पूछा गया था। इसके बाद दूसरे क्वेश्चन की बात करें तो जो दूसरा क्वेश्चन वहां पे छात्रों से पूछा गया था कि उन्हें उसी सर्किट में से कोई भी एक रजिस्टर को पिक करना था और उस रजिस्टर की मेजर्ड वैल्यू लिखनी थी। मेजर्ड वैल्यू का मतलब ये कि मल्टीमीटर से वैल्यू को मेजर करके वो लिखना था। साथ ही साथ में जो हम बीबी रॉय का फॉर्मूला लगाते हैं उससे कैलकुलेट करते हैं उसकी वैल्यू, उस वैल्यू को कैलकुलेट करके यहाँ पे लिखना था। यानी मेजर्ड वैल्यू और, और कैलकुलेटेड वैल्यू दोनों को ही जो है यहाँ पे लिखने को बोला गया था।
इसके बाद दोस्तों जो तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था वो ये कि सभी लोगों को, सभी छात्रों को जो सर्किट में सभी कंपोनेंट यूज किए गए हैं उन सभी कंपोनेंट्स के नाम भी उनको वहाँ पे लिखने थे कि कौन सा कंपोनेंट्स है, कैपेसिटर है, रजिस्टर है, टाइमर आईसी है। अब जैसे आस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर का सर्किट है तो टाइमर आईसी है, रजिस्टर है, कैपेसिटर है। इसी तरीके से जिन जिन को जो जो सर्किट दिया गया था, किसी को एम्पलीफायर का, ऑसिलेटर का, तो जो भी कंपोनेंट उनके सर्किट में यूज होने थे उन सभी कंपोनेंट के नाम भी लिखने को यहाँ पे बोला गया था। तो इस तरीके से क्वेश्चन देखने को मिले थे। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जो सर्किट छात्रों को मिला था उस सर्किट में छात्रों को जो है इनपुट अप्लाई करके उसका आउटपुट भी उनको डेमोन्स्ट्रेट करना था, जो भी वहाँ पे एग्जामिनर थे उनको। मीन्स कि जो आस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर का सर्किट दिया गया फॉर एग्जाम्पल, तो उसमें जो हम एलईडी लगाते हैं ना तो वो ब्लिंक करती है, तो आपकी एलईडी वहाँ पे ब्लिंक करनी चाहिए थी। कहने का मतलब ये कि जो भी आपको सर्किट दिया गया हो उसका आउटपुट आउटपुट शो कराना था। अगर कोई ऑसिलेटर है तो उसका आउटपुट आपको डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप यानी डीएसओ में शो करना था या सीआरओ में शो करना था, या फिर कोई एम्पलीफायर का सर्किट है तो उसका भी आउटपुट आपको डीएसओ में शो कराना था। तो जो भी स्टूडेंट को सर्किट दिए गए थे उस सर्किट में जैसा भी इनपुट अप्लाई करना था उस इनपुट को अप्लाई करके उनको आउटपुट वहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट करना था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, तो अब अलग अलग छात्रों को अलग अलग चीज़ों के बारे में लिखने को बोला गया था। जैसे किसी छात्रों को बोला गया था कि आई सी सेवन फोर डबल जीरो की फंक्शनलिटी के बारे में लिख लिए, मतलब कि उसके बारे में ब्रीफली एक्सप्लेन कीजिए। किसी लोगों को जो है ट्रांजिस्टर के बारे में लिखने को बोला गया था, किसी को कैपेसिटर के बारे में लिखने को बोला गया था, किसी को कोई और आईसी के बारे में लिखने को बोला गया था, किसी को मल्टीप्लेक्सर के बारे में लिखने को बोला गया था। तो एक थ्योरी से कोई भी टॉपिक दे दिया गया था। अब अलग अलग लोगों को अलग अलग मिला था तो उनको उसके बारे में ब्रीफली लिखना था, उसकी थ्योरी लिखनी थी, उसकी फंक्शनलिटी के बारे में लिखना था। तो एक क्वेश्चन इस तरीके से भी कुछ छात्रों को देखने को मिला था। इसके बाद नेक्स्ट बात करें दोस्तों, तो सभी छात्रों को एक डबल लेयर पीसीबी दी गई थी जिसपे कि कुछ कंपोनेंट को सोल्ड करना था। डबल लेयर पीसीबी के साथ जो भी कंपोनेंट उस पर सोल्ड करने थे वो कंपोनेंट दिए गए थे आपको एक पाउच में, आप सभी को उन पे उन कंपोनेंट को सोल्ड करना था। तो ये थोड़ा कुछ लोगों के लिए टफ हो सकता है क्योंकि कुछ छात्र बताए थे कुछ लोगों को एसएमडी कंपोनेंट भी सोल्ड करने को मिले थे, कुछ लोगों को थ्रोवल कंपोनेंट भी सोल्ड करने को मिले थे। तो सभी प्रकार के कंपोनेंट थे जो कि आपको डबल लेयर पीसीबी पे सोल्ड करने थे। तो ये थोड़ा आप में से कुछ लोगों को टफ हो सकता है जिन्होंने कभी प्रैक्टिस नहीं की है एसएमडी कंपोनेंट की। तो आप सभी लोग अभी अच्छे से प्रैक्टिस जरूर से कर लीजिए अगर आप भी skill test देने को जा रहे हैं। तो इस तरीके से दोस्तों nrsc ISRO के skill test में क्वेश्चन पूछे गए थे। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपके कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक जल्दी से कीजिएगा और Share कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि वो लोग भी इसको देख सकें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर इस वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।